Apocalypse और clash of the guardians पर अच्छे रिस्पॉन्स आए। और अब hello guys and welcome to Comic Logic and Science और आज मैं एक्सप्लेन करूंगा Advent Of Darkness comics को। यह comics Apocalypse और clash of the guardians के बाद की है, तो अगर आपने उन दोनों वीडियोस को मिस कर दिया है तो ज़रूर चेकआउट करें। शुरू करते हैं। गॉथम सिटी, बैटकेव। शुरुआत के दृश्य में हमें दिखाया जाता है कि Superman को पछतावा हो रहा है क्योंकि वो ब्रह्मांड रक्षक से लड़ा, और इसके बाद बैटमैन बताता है कि यह सब उनकी मर्जी से नहीं हुआ, यह सब कुछ मजबूरी में हुआ, उनकी और थॉर की मजबूरी में। Superman बेचैन क्यों हो? Superman बोलता है कि उस रुद्राक्ष ने उसे कुछ दृश्य दिखाए, मानो रुद्राक्ष उससे कुछ कहना चाह रहा हो। बैटमैन बोलता है कि मेरे पास उस दृश्य का रहस्य जानने का एक तरीका है, ध्यान से सुनो। बैटमैन Superman को कुछ बताता है, जिसके बाद Superman उस दृश्य का रहस्य जानने चला जाता है और बैटमैन अवेंजर्स के साथ पहुंचता है एसगार्ड पर, जहां लोकी रुद्राक्ष पाकर खुश हो रहा है। थॉर बोलता है कि अब अपना वादा निभाओ। लोकी बोलता है ठीक है, मैं वादा निभाऊंगा, पर वो वादा जो मैंने तुमसे नहीं किसी और से किया है। लोकी सेप्टर में रुद्राक्ष लगाकर फायर करता है। सभी ब्रह्मांड रक्षक नागद्वीप पहुंच चुके हैं, जहां सिर्फ बेहोश शक्तिमान मौजूद है, जो होश में आते ही कहता है, नागराज माफ करना, पर मैं भोकाल के रुद्राक्ष को नहीं बचा पाया। भेड़िया बोलता है कि गुरु भोकाल का क्या लोचा है, जिस पर नागराज सबको सुना देता है। तिरंगा बोलता है जस्टिस लीग और अवेंजर्स यहाँ पूरी तैयारी के साथ आए थे, उन्हें हमारी कमजोरी और ताकत सब कुछ पता था। फिर वो ब्रह्मांड रक्षक हेडक्वार्टर्स पहुंचते हैं। सभी हीरोज इसी मुद्दे पर बात कर रहे होते हैं और प्लान तैयार करते हैं। थोड़ी देर बाद शक्तिमान सबको अवेंजर्स टावर पहुंचा देता है थ्रू टेलीपोर्टेशन, और खुद थोड़ी देर बाद पहुंचता है। ब्रह्मांड रक्षकों के वहां पहुंचते ही टोनी भाई की रिकॉर्ड की हुई वॉइस गूंजती है। टोनी बोलता है कि तुम लोग हमें दुश्मन समझ रहे होगे, पर हम दोस्त हैं। यह सब हमने मजबूरीवश किया थॉर के लिए। थॉर के पिता ओडिन अपनी शक्तियां पुनः एकत्रित करने के लिए एक लंबी नींद सोते हैं, जिसे ओडिन स्लीप कहा जाता है। थॉर की गैर मौजूदगी में लोकी ने ओडिन को कहीं गायब कर दिया और ओडिन के बदले रुद्राक्ष की मांग रखी। थॉर ने जस्टिस लीग और अवेंजर्स से मदद मांगी। गॉड ऑफ थंडर की सहायता हमने की, हमें तुम्हारी मदद चाहिए। हेमडाल से बायफ्रॉस्ट ओपन करने को कहो, वह लोकी से छुपा हुआ है।
हमारी मदद करो। थोड़े तर्क वितर्क के बाद शक्तिमान एसगार्ड नहीं बल्कि कहीं और चला जाता है और नागराज हेमडाल को बायफ्रॉस्ट खोलने को कहता है। हेमडाल बायफ्रॉस्ट खोलता है और सभी हीरोज एसगार्ड पर पहुंच जाते हैं। आगे बढ़ने पर वह देखते हैं कि सामने जस्टिस लीग और अवेंजर्स थी और सबसे आगे लोकी था। वो बोलता है कि तिरंगा को बेहोश उसी ने किया था clash of the guardians में, और अब सभी जस्टिस लीग और अवेंजर्स के मेंबर्स उसके गुलाम हैं। फिर आयरन मैन और परमाणु, शक्ति और डायना, नागराज और हल्क, ध्रुव और बैटमैन, कैप्टन अमेरिका और तिरंगा, थॉर और भेड़िया, डोगा और ब्लैक पैंथर लड़ने लगते हैं। नोट, शक्तिमान की तरह सुपरमैन भी यहाँ नहीं है। सभी हीरोज अब अपने प्रतिद्वंदी को बदल बदल कर मार रहे होते हैं। कोई भी अब हारने को तैयार नहीं होता है। लोकी के सम्मोहन में फंसकर सभी एक दूसरे का खून बहा रहे होते हैं। इस लड़ाई में न सिर्फ सुपर हीरोज होते हैं बल्कि एसगार्डियन आर्मी भी मार खा रहे होते हैं। आगे बढ़कर तिरंगा नागराज को एक अनोखा प्लान बताता है। अगले पेज में हम देखते हैं कि न्यूयॉर्क में कहीं सुपरमैन और शक्तिमान एक साथ होते हैं। शक्तिमान बोलता है कि उसने एक सपना देखा था जिसमें सभी हीरोज मर चुके थे, जिसमें तिरंगा उठकर बोलता है कि इस सब का जिम्मेदार शक्तिमान है। शक्तिमान अगर चाहता तो वह Apocalypse रोक सकता था। सुपरमैन बोलता है कि हो सकता है वह सिर्फ एक सपना ही हो, पर मैं तुमसे सबसे पहले यह जानना चाहूँगा कि ऐसा कैसे संभव है कि तुमने अकेले ही हम सबको हरा दिया। शक्तिमान बोलता है कि उसने अपनी सारी कुंडलिनी शक्तियों को जागृत किया है। पूरे ब्रह्मांड की उत्पत्ति जिन पंच महातत्वों से हुई है उन वह उन सबको कंट्रोल कर सकता है। लॉजिकली वह सेकंड्स में पूरे प्लेनेट को या सोलर सिस्टम को ख़त्म कर सकता है अगर वह चाहे। आगे पॉज करके पढ़ लो, सारे डाउट्स दूर हो जाएंगे। शक्तिमान बताता है कि उसे हराना असंभव के बराबर है। शक्तिमान यह भी कहता है कि हाँ, वह सब कुछ कर सकता है पर प्रकृति के दायरे में रहकर। एक बार उसने मृत को पुनर्जीवित किया था जिसके कारण उसकी सभी शक्तियां कुछ देर के लिए चली गई थी। सुपरमैन बोलता है कि ठीक है, लेकिन उस रुद्राक्ष ने मुझे भी कुछ दृश्य दिखाए थे जिसमें एक स्त्री भागते हुए आत्महत्या करने जा रही थी। उसका नाम इंदिरा था। तभी उसे एक देवता ने रोक लिया, वो शायद लॉर्ड शिव थे। उन्होंने किसी कुरुरक्ष के मौत का तरीका इंदिरा को बताया, फिर रुद्राक्ष को हमेशा के लिए नष्ट करने का भी।
पर रुद्राक्ष ने मुझे वह तरीका नहीं देखने दिया। शक्तिमान दुविधा में पड़ जाता है क्योंकि कुरुरक्ष अब भी जिंदा था। वह Superman को अपना एक दोस्त जो न्यूयॉर्क में ही कहीं था को लाने भेजता है और खुद ध्यान लगाता है। गुरुदेव प्रकट होते हैं और शक्तिमान से कहते हैं कि तुमने एक बहुत बड़ी गलती कर दी शक्तिमान, और अब इसे ठीक करने के लिए तुम्हें समय यात्रा करना पड़ेगा, पर तुम भूतकाल में किसी प्रकार का भी बदलाव मत करना, इससे पूरी समय धारा ही बदल जाएगी। गुरुदेव के जाने के बाद शक्तिमान एक पोर्टल बनाता है और उसमें चला जाता है। कुछ समय बाद Superman भोकाल और सिया को लेकर वहां पहुंचता है। जाने के लिए पढ़ें जंग। शक्तिमान के लौटने पर Superman शक्तिमान को कोने में बुलाकर कुछ कहता है जो अभी नहीं बताया गया। Superman सिया को लोइस लेन के पास भेज देता है और तीनों महाबली भूतकाल में चले जाते हैं द्वार बनाकर। ऐसे कौन जाता है बे? इधर एसगार्ड पर लड़ाई जारी थी। अचानक से वहां ओडिन आते हैं और आते ही चिल्लाते हैं। थॉर के दिमाग को झटका लगता है और वह लोकी के सम्मोहन से बाहर आ जाता है। ओडिन अपने असली रूप में आता है जो नागराज था। नागराज बोलता है कि वह और तिरंगा ओडिन को ढूंढने गए थे, वह मिले नहीं तो सम्मोहन तोड़ने के लिए उसे यह करना पड़ा। जिसके बाद थॉर सबको इलेक्ट्रिक शॉक देता है जिससे वह सभी लोकी के सम्मोहन से आज़ाद हो जाते हैं। लेकिन तभी मौसम पूरी तरह डार्क हो जाता है। लोकी बोलता है, खेल तो अब शुरू हुआ भाई, तुम्हें क्या लगता है यह लड़ाई तुमसे मैंने मनोरंजन के लिए कराई है? नहीं, तुम्हारी लड़ाई से सत्य ऊर्जा का ह्रास हुआ और उस रुद्राक्ष के जरिए मैंने इस दुनिया को डार्क डायमेंशन के साथ जोड़ दिया है, जिससे अब यहाँ पर आएगा डोरमामू। डोरमामू एंट्री लेते ही सबको कायदे से पीटता है। डार्क डायमेंशन के बाहर आने पर भी वह बहुत ताकतवर होता है। वह हर किसी को मच्छर की तरह मार रहा होता है और फिर बूम, बहुत बड़ा बूम, सभी सुपर हीरोज मर जाते हैं। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह Apocalypse के स्टार्टिंग में था। शक्तिमान का सपना सच हो गया था और डोरमामू रुद्राक्ष के पाप ऊर्जा के साथ शक्तिमान की तरफ बढ़ रहा था। एसगार्ड अब लोकी का था। भूतकाल में जहां शिव तिलिस्म देव को उस रुद्राक्ष की महत्ता बता रहे थे, वह राजकुमारी इंद्र सिया को यह वरदान देते हैं कि कुरुरक्ष की मृत्यु में सिया या इंदिरा जो भी है एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। भोकाल इंदिरा को देखते ही पहचान लेता है क्योंकि वह बिल्कुल सिया की तरह दिखती थी। यही बात Superman ने शक्तिमान से कही थी वहां आने से पहले कोने। अब सबको समझ आ जाता है कि रुद्राक्ष को नष्ट करने का तरीका सिया ही है। वह वहां से जाने ही वाले होते हैं कि तभी वहां रुद्राक्ष की मदद से डोरमामू आ जाता है और आते ही वार करता है।
भोकाल और Superman अचेत हो जाते हैं और शक्तिमान डेंजर तरीके से घायल। डोरमामू शक्तिमान को मुट्ठी में उठाता है और कहता है, कहा था ना अंधेरा कायम रहेगा। शक्तिमान उसे पहचान जाता है कि वह तमराज किल्विस है, पर वह शरीर डोरमामू का है। उसने कहा, चल तुझे फ्लैशबैक में ले चलता हूँ। मिस किलर ने मेरे साथ मिलकर मुझे ही धोखा दिया। उसने कुरुरक्ष को मेरी शक्तियां छीनने भेजा। कमजोर होने के बाद भी कुरुरक्ष मुझ पर भारी पड़ा। उसने मेरी शक्ति छीन ली। कायागमन विद्या के द्वारा मैंने अपना शरीर छोड़ दिया और आत्मा रूप में उसका पीछा किया। भोकाल नागराज तुम्हारे और कुरुरक्ष के युद्ध को मैंने अपनी आंखों से देखा। मैंने रुद्राक्ष की महत्ता को जाना और नया शरीर ढूंढने लगा। मैंने भोकाल के शरीर को इसके लिए चुना। न्यूयॉर्क तक मैंने उसका पीछा किया। सत्य ऊर्जा के कारण जो भोकाल के शरीर में थी, मैं उसके शरीर में प्रवेश नहीं कर सका। थोड़ी दूर पर मैंने लोकी और थॉर को देखा जो स्पेस स्टोन लेकर एसगार्ड जा रहे थे। लोकी में पाप ऊर्जा की कोई कमी नहीं थी। बायफ्रॉस्ट के जरिए मैं एसगार्ड पहुंचा। लोकी ने चालाकी से डोरमामू को डार्क डायमेंशन से बाहर निकाला। डार्क डायमेंशन के बाहर डोरमामू कमजोर था। उसकी कमजोरी का लाभ उठाकर मैंने उसके शरीर पर कब्जा कर लिया। अब मुझे रुद्राक्ष चाहिए था ताकतवर बनने के लिए। ओडिन के ओडिन स्लिप में जाते ही मैंने यह चाल चली। हमने ओडिन के बदले रुद्राक्ष का सौदा किया। थॉर ने टोनी को सब कुछ बताया और फिर शुरू हुआ Apocalypse. और किल्विस या डोरमामू जो भी था, तीनों को कायदे से पीटने लगता है। Superman पर क्रिप्टोनाइट का वार करता है, मतलब एक पोर्टल खोलता है जिससे क्रिप्टॉन की आंधी Superman तक आती है। Superman भी ढेर हो जाता है। भोकाल लड़ने के लिए आगे बढ़ता है और किल्विस उसे एक आयाम द्वार में फेंक देता है। थोड़ी सी नोक-झोंक के बाद डोरमामू शक्तिमान पर पाप मनी फेंकता है और शक्तिमान वहीं ढेर हो जाता है। आगे बढ़कर डोरमामू समय यंत्र भी तोड़ देता है और वापस वर्तमान काल में आकर न्यूयॉर्क की बजाने लगता है। उधर भोकाल जा गिरता है किसी और समय काल में, जहां दो ऋषि उसका उपचार करते हैं। कुछ दिनों के बाद उसे होश आता है। सहसा उसके शिविर में एक ऋषि प्रवेश करते हैं, जिसे देख भोकाल कहता है, शक्तिमान? लेकिन वह ऋषि कहता है, नहीं, हम शक्तिमान नहीं हैं, हमारा नाम है सत्य। कहानी जारी रहेगी अपोकलिप्टिक में।
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide.